सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार ने एक हलफनामा दाखिल करके आज उनसे ये, ये कहा है कि 67 एकड़ की जो ज़मीन है वो उस पर यथास्थिति बनाए रखने को हटा दिया जाए, बाकी की जो बची हुई 2.77 एकड़ की ज़मीन है उस पर सुनवाई की जाए। इस मुद्दे पर हमारे साथ अयोध्या से बाबरी मस्जिद के पेटिशनर जो हैं वो हमारे साथ हाजी महबूब साहब हैं। आइए नहीं जानते हैं हाजी साहब।
देखिए, रात ही रात में सुप्रीम कोर्ट में पेपर भी दाखिल हो रहे हैं, तरह तरह की बातें हो रही हैं। सवाल ये है कि जितनी ज़मीनें एक्वायर की गई हैं उस ज़माने में सेवन सेवन पॉइंट कुछ ज़मीनें, बहत्तर एकड़ ज़मीन जो है वो मस्जिद मुकदमे के दौरान ये है कि जो मुकदमे जीतेगा, जिसके हक़ में फ़ैसला होगा, वो पूरी ज़मीन में उसको हैंड ओवर कर दूँगा। अब सवाल इस बात का उठता है कि कहाँ से इतनी जल्दी केंद्र सरकार ने एक हलफ एक दरख्वास्त पेश की है, अर्जी पेश की है सुप्रीम कोर्ट में कि वो टू पॉइंट जितने भी हो वो, वो छोड़ने के बाद जो डिस्प्यूटेड लैंड उसको तोड़े, और डिस्प्यूटेड तो सब है। अब उसमें ये कहा गया उसको दो पार्ट में बांट दिया जाए, कुछ इतनी ज़मीनें जो न्यास को दी जाए, ये कहाँ का इंसाफ है? और न्यास के पास के न्यास की तो ज़मीन है नहीं, हर ज़मीन या ये होता कि जिस जितनी ज़मीन एक्वायर की गई हैं वो जिस जिस पार्टी की थी, उसमें मुस्लिम हैं, उसमें हिंदू भाई हैं, तो उनको देते तो बात कहा जाता। लेकिन अगर ये ये तो सरासर गलत है कि अगर कुछ वो ज़मीनें जो मस्जिद एक्वायर के बाद है, जो एक्वायर की गई थी, वो न्यास को दी जाए, ये कोई इंसाफ की बात तो है नहीं। और ये तो क्रेन केंद्र इसलिए कर रही है, केंद्र जान रही है कि पॉलिटिक्स है, आज सामने इलेक्शन है और हम ऐसा नहीं करेंगे तो मैं लूज़ कर रहा हूँ। आज चार साल गुजर गए, पाँच साढ़े चार साल पाँच साल इलेक्शन सामने आएगा, ये सब करना था तो इससे पहले करते, दो साल पहले करते, एक साल पहले जब हुकूमत आई थी तब कर लेते तो मसले में कोई तलखी ना आती। लेकिन इस तरीके से अगर करने से ये सरासर गलत है, जो हम इसके कायल नहीं हैं। अगर फिर भी मैं कहता हूँ अदालत इतनी बेवकूफ़ नहीं है, सर्च सबसे बड़ी अदालत है हिंदुस्तान की, सुप्रीम कोर्ट है, वो ऐसा कोई कदम नहीं उठाएगी जो किसी को बुरा लगे। हम यहाँ के नागरिक हैं, मैं सेकुलर मुल्क में जिन जी रहा हूँ और पूरा हक मुझे है। अगर ये इंसाफ करेगी सुप्रीम कोर्ट तो सबके लिए करेगी, अकेले नहीं करेगी।
सुप्रीम कोर्ट बार बार मामले को आगे बढ़ाता जा रहा है, आपको नहीं लग रहा वो जानबूझ के अब ऐसा कुछ किया जा रहा है, कोई एक इंटेंशन?
देखिए, कराया जा रहा है, ये कराया जाता है। आप जानते हैं कि रा, राष्ट्रपति भी जो हो वो भाजपा सरकार का है, प्रधानमंत्री भाजपा सरकार की है, हर चीज़ तो उन्हीं की है। तो आप सोचिए कि अगर एक सिर्फ एक जज डिप्यूट होता है तो वो राष्ट्रपति के ही कहने से डिप्यूट होता है, उसी वही हल्फनामा दिलाता है। तो दबाव तो हम ही जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जजों के ऊपर जस्टिस अदालत कर रही है, लेकिन मैं जानता हूँ इंसाफ है। वो जब उस उस कुर्सी पर उस पायदान पर बैठते हैं तो वो इंसाफ करेंगे, वो चाहे वो रहे या न रहे। हम हमें अदालत से मुझे उम्मीद है कि वो गलत काम नहीं होने देगी।
ये थे हमारे साथ हाजी महबूब साहब। इन्होंने साफ साफ कहा है कि हमें अदालत पे और कानून पर विश्वास है, कोई भी गलत काम ऐसा कोई भी सरकार उठाती है, लेकिन सरकार को रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट है। ईटीवी के लिए अयोध्या से दिनेश मिश्रा की रिपोर्ट।